हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे. तो आज हम आप लोगों को बताएंगे कि हमने जो नया NERPAY application लाँच किया है, application पर फर्स्ट टाइम लोगिन करने के बाद क्या-क्या करना पड़ेगा? तो सबसे पहले हम लोग NERPAY application को ओपन करेंगे. एप्लिकेशन को ओपन करने के बाद मोबाइल नमबर और पासवर्ड डाल कर लॉगिन करेंगे. लॉगिन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह की डैश्बोर्ड ओपन होगा. फर्स्ट टाइम जो लोग लॉगिन करेंगे, उसका जो काम है उपर की तरफ जो एक फोटो का आइकन है वहाँ पर क्लिक करेंगे. फिर आपको नीचे की तरफ देखने के लिए मिल जाएगा चेंज पासवर्ड ओप्शन वहाँ पर क्लिक करेंगे. उसके बाद आप यहाँ पर पासवर्ड को चेंज कर लेंगे. यहाँ पर दोस्तों, आपको याद रखना पड़ेगा कि पासवर्ड आपको six digit में देना पड़ेगा. आपका जो पासवर्ड होना चाहिए और small letter, capital letter, end number और एक special character होना चाहिए. जैसा कि example, एक capital, एदो small letter की A और एक special character जैसे कि A और दो number इस तरह की पासवर्ड का format होना चाहिए. यहाँ पर old password वाला old password जो है, वह डालेंगे और नया password पर आपका जो नया आप बनाना चाहते हैं वह वाला password डालेंगे. यहाँ पर passport डालने के बाद आप update पर क्लिक कर देंगे. उसके बाद आपके password successfully change हो जाएगा. पासपोर्ट चेंज करने के बाद back button पर क्लिक करके वापस से home page पर आ जाएगे. तो हमारा पहले जो काम है वह complete उसके बाद हमको वापस से profile के icon पर क्लिक करना पड़ेगा. उसके बाद setting option पर क्लिक करेंगे. फिर आपको यहाँ पर 4 digit का M pin set करना पड़ेगा. याद रहे दोस्तों, AM pin आपको हर recharge के वक्त डालना पड़ेगा. M pin डालकर यहाँ पर update पर क्लिक करेंगे तो आपका M pin successfully set हो जाएगा. दोस्तों, आज के वीडियो इतना ही. उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा. वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को like करना और हमारे चैनल को subscribe करना. अगर आपको हमारे application के बारे में कोई भी query है तो आप हमारे customer care support team से contact कीजिए. हमारा customer care number है 906 4015 292 कर दो